आप देख रहे हैं वोईस ओफ इंडिया खबर दिल्ली से आज देश में महिलाओं के साथ दुर्वेवार की घटायं बढ़ती देख माता पिता अपनी बच्चियों की शादी एनराई लड़कों से कराते है ताकि उनकी बच्चियां विदेश में जाकर खुशी से अपना जीवन बिताए मगर विदेशों में रहने वाले एनराई लड़के उनसे शादी कर उनके जीवन को बरवाद कर देते है ना ही उनने विदेश लेकर जाते हैं और ना ही वापस आकर देश में अपना घर बसाते है जिसकी वज़े से लाखो लड़कियों का घर बरवाद हो जाता है उन्ही लड़कियों को इंसाफ दिलाने का बीड़ा उठाया है दिल्ली सिक गुर्दवरा प्रबंदक कमेटी ने और महिला सेल बना हाई कोट पे केस लड़कर लगबग 50 एनराई लड़कों का पासपोर्ट रद करवाने वाद देश भी इस तरह की अनराई शादी पर कानून बनाने का रास्ता भी बनता नजर आ रहा है आईए सुनते हैं अरट इसकर आप लगगना प्रसे एनराई नचर्णाफेश को प्रसेट को नहीं पीजिक टीम का होगए अनराई नगी मेरा स्वाल है विए यह ज़िए आपके यह चाट अपका प्रण पांच जामद रहा हैं और वो इनिटीव क्यों नहीं लेही है तिसाइड कानून किदर कमजोर रहे है I feel TANUN जह साइड को लॉज हैगेगी है but the implementation अधी लूज हैगी है we want effective implementation of the same so that is what and even if I believe there should be a comprehensive legislation which is only with respect to the NRI cases because there are so many cases that we come across or the legal cell has been coming across over here the DSGMC legal cell which we have come across so many cases like this and I do feel that it is time for the government of India for our country to have a new comprehensive legislation pertaining specifically to the NRI marriages because so many women they have been deserted and abandoned by people who are married who come from abroad who marry them and who leave them deserted over here and I feel that is another thing that there should be a national plan where the plan should be for making people like I would say going village to village at the grassroot level last one question that if one lady is going to finish the girl, what do you want to say? what do you want to say? I will tell you that once you have your child it is first of all our duty to have a thorough check up of the person we are giving our daughters to so that is... as a... as a... I would say that we should first have a proper thorough check up we should do a thorough check up that the day we will let them know about their children so that this problem won't be solved तनमी ने दा बच्चागरा आखे हो मेनू पेंड़ साथ गया पेकी कहां ता भई फेर जदो आऊंगा तो मैं तेनू ले आऊंगा मैंनू दस्यानियों ने वाहर चोरी चले आगया ते मेनू हो नो बहुत चाहर हो गया तक एखांदीनू ते सोला साल होगे मेरा केस मैं लड़ रहीं या लुद्ध्यानियों ते मेनू कोई अथो न्यानिया अज मेनू बहुत खुशी गया ते भी इनना ने परबंद के कमेटी आड़ा ने जड़ा अज मेनू बहुत ही खुशी अभी सानू जरूरी मदत मिरूगी साड़ा नया होगा आपको यहां अपरोच कैसे बता चलागी यहां परी साल खुला है हमारे गुरूप की एक लड़की ती जिसने आगे हमारी बात करवाई इनसे सबसे पहले हम गुर्द्वारा सिक कमेटी क धन्यवाद करेंगे और साथ में श्रोमनी कमेटी का भी धन्यवाद करेंगे कि इन लोगों ने हमारे सर पे माता पिता बनके हाथ रखा है हम लोग बहुत आस लेके आये थे तब हम लोगों बड़े तूटे हुए थे और रोरों के मतलब दुहाई दीन के आगे तो इन्हों उन्हें हमारे सर पे हाथ रखा और आशा की किरन हमें दिखाई उसके बाद हमारे केसों में प्रोसेस होना चालू हो गया छे साल से मैं अपने केस की लड़ाई लड़ रही हूं मेरा पती लखवीर सिंग है जो अभी कोवेत में रह रहा है उसका पासपोर्ट सस्पेंड हो पैंडा है लेकिन अब जो आज हमें हाई कोट की तरफ से जो पिया एल का नई किरन दिखी आशा की वह हमन लोगों की नहीं बलकिitos सीक कमेटी की और सारी बेटीं Commerce की जीता है कि यह भारत की इजित का सवाल है केले पनजाब की नहीं हम लोगों ने जैसे आसुप स UI है अब भीनती भी है कि वो इन लड़कों को वापस बुलाए और जो भारत में हमारे अधिकार बनते हैं हमें वो अधिकार दिलवाए क्योंकि जब भारत में हमें अधिकार नहीं मिलेंगे तो बाहर से लोगों को कैसे पता चलेगा कि ये भारत की इज़त के साथ खिलवाड करने का क् थोड़े समय के लिए हमारी इजित के साथ खेल के चले जाते हैं और कानून के साथ छेड़-छाड करके खिलवाड करते हैं और दस-दस साल बाहरी बैठे रहते हैं जब हम लोगों जवानी से बुड़ापा आ जाते हम लोगों के उपर और हमें इंसाफ नहीं मिलता इनके वज़े से अब हमें बहुत अमीद जागी है इसलिए मैं फिर से गुर्द्वारा सिक्कमेटी का धन्यवाद करूंगी जल दे रहे हैं कि में अप्रोच कि में हुए और खोर होगी है मतलब ऐसा लाइफ दे एक सिच्वेशन करती है और इक है ना गेम है एक मोडल से अपर इंडिया ना दी बाहरों वांदे ने एथे देगे देने किस कार्ची आप आं व्या कर सकते हैं उत्थो जमीन होना दी विकवाद देने गैने विकवाद देने पैसे ले और ब दा मजाक उड़ाया है जिस तरह एंडिया ने बार जाके पियो डिकलेड ने एलो सी खुली हुई है लेकिन कोई एरेस्ट नी कर सकता और एरेस्ट करके ले आए किवें क्योंकि उस ते गाइडलेंस पॉलिसी प्रॉपर नहीं सी गिया असी हाई कोड जाके डिबांड कीती ह आसी है क्या है कि एक ते मैरेज किस तरह होनी है नराई दी उस ते एक प्रोसीजर बनाया जाए उस तो बात प्रोसीजर तो बात किस तरह है नरा नो डिपोर्ट करना है नरा दे उपर पर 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 तो बात तुझी समझो कि एलो सी खुल गई पर एलो सी ते नरा नो फाइदा कि पंजाब कोडियां ने दिली दिया गिया ने एनराइज मुंड़े आंदे ने जान दी चाहा रागते ने कोडियां जीवन खराब कर दे पेने ते गुरुद्वारा के बिड़े स्टेप चक्के ने सोच किदर हो आई एक ता मैंनों पता लगा सी और अखवारा नाहीं भी और साड़े कोल बहुत सारी लड़कियां आया भी सी मई महीं ने दे बेच साड़े सीनर मीत पदा आना सदार हर्मी सेंग जी काल का जिना जे कुंटेक्ट चाहियां और उन्हाने मुद्दा चक्या उसमा लीगल सेल जिसम बहुत सारी सत्यां हुईयां और इसाड़ियां पैना जिना ने ऐसा नराहीतों तो खा खादा जिड़े बार साड़े बंदे को ऐसे है जिड़े शिरारती दमाग दे आए जिना दा कारम सरफ हिंड़ा हैगा कि उ उन्हाने बार जिदों सोच सम अपनी बना रखी है मैं सारी आजी गाल नहीं करता है पंजे उंगला बरबर नहीं हो दियां बहुत सारे ऐसे शिरारती है जिड़े बंदे ऐसी सोच लग जाते पंजाव दे वचे हरे आना चे दिली चे होर भी बहुत सारे प्रदेशां बचे जना दे वचे आनके इते लड़किया ना नान्द कारती कर दे वे उसे बाद बाहर निजान के शाड़ी पंजाव जाहर आना दे लोग है और अपनी लड़कियां करेड़ा अमरीका जोरप अनल्यांड दे लोका नाना यह तार नाना व्याद दे है कि साड़ी लड़की जड़ी एक या ओऊ बाहर जाके सैटल होएगी तब पर जोजो तो असली चश्मा सामने आनदा है, उस वक्त इन निजारा कुछ हो रूंदा है, इस करके जदो इनसान तो खाखा जनदा है, क्योंकि जदो आन रेना ब्या कर दे हैं, खर्चे भी अन्ने भा होंदे हैं, उननों खोशकर नवास दे, जाहे सोना देना पावे, जाहे गड़िया बसंदी गाल होंदी है, तो उस वक्त कितने किते हैं, उननों तोखा खाणा पेंदा है, इस करके जिद्धे एक केस, साड़े सीनर मीत परदा अनहर्मीज सेंग काल करें चके, उनना ने परदा आंसावना गाल कीती, जैनल सैक्ट ने गाल कीती, कि सानू किसे ना कहे तरीके, इनना लड़कियां दी बाँ फढ़नी चाहिए दिया है, और असी फढ़ी, उस वाँ असी कोट गे, कोट बेचे, कोट ने साड़ी गाल दिली से गुर्दा कमेटी दी, बड़ी सीरस तरीका लई, और उनना ने एक्शन लेंदे होया, जाजने भी ये गल कही, कि ये बहुत स कोट ने रद करते हैं, उनना एना राई दे, जिनने लड़कियां नो तो ख़ता हैं, लड़कियां जड़ी हैं, बरवाद होके बैठी हैं, और मैं समझता है, आन वाले समय चे दिली से गुर्दा कमेटी चाहे जहदार मंजी सिंग जी के है, चाहे मंजंदर सिरसा है, चाहे हरमी सिंग काल का है, जा साड़े अमर जी सिंग जी फते नगर है, तो होर साड़े जड़े ऑफ्स बीर राई जैक्टर कमेटी है, असी एस मसले ते, तै देलतों, बद तो बद इना बच्चियां दी, हैलप करद करके, असी उनना दा मान बदा मागे,